Namaskaar dosto, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का computer Practical Lab में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे how to make transparent image in Photoshop. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम आ गए अपने डेस्कटॉप पे और मेरे पास ये एक इमेज है, मैं यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद तो यहाँ पे एक नटराज का पैकेट है और उसके साथ एक पेंसिल है। इसे इसके जो background है उसे मैं कोरेल के माध्यम से रिमूव करने की कोशिश करता हूँ और कोशिश करने पे देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से पहले तो इसको क्रॉपिंग कर लेता हूँ। क्रॉपिंग करने के बाद ये यहाँ पे देखिए ऊपर एक ट्रेस बिटमैप का ऑप्शन आता है, यहाँ पे क्विक ट्रेस आता है, जिसे इस पर क्लिक करते हैं तो ये ट्रांसपेरेंट तो बन जाता है, लेकिन यहाँ देखिए फ़ॉन्ट में इस तरीके से एरर आ जाता है। तो इस तरीके से करना background को रिमूव वो थोड़ा सा ठीक नहीं लगता, इसलिए हमें Photoshop की मदद पड़ती है। तो चलिए अपने Photoshop में चलते हैं और वहाँ इस काम को करेंगे। तो ये हमारा Photoshop ओपन हो रहा है और ओपन होने के बाद यहाँ पे हम अपनी इमेज को लेके आएंगे, यहाँ पे कंट्रोल ओ करेंगे और इस इमेज को यहाँ पे इंसर्ट कर लेंगे। तो ये इमेज कुछ इस तरीके से आ गई। आने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे इस तरीके से अगर लॉक लग रहा है तो उसको डबल क्लिक करके खोल लीजिए। और यहाँ पे इस टूल को लेने के बाद आप इस तरीके से इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये देखिए डॉट डॉट आ रहे हैं, सारे ब्लिंक कर रहे हैं, और डिलीट बटन दबाएंगे तो ये background हट जाएगा। वाइट एरिया आपका हट चुका है आपका। अब इसको यहाँ पे आप कंट्रोल एस करेंगे, कंट्रोल एस करेंगे तो ये सेव हो जाएगा। और सेव होने के बाद या फिर अगर ये सेव नहीं होता है तो आप कंट्रोल शिफ्ट एस करके इसको सेव एज कर सकते हैं और इसको पीएनजी में सेव करना है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आपको इस पिक्चर को पीएनजी में सेव करना है और नाम देके इसको सेव कर देना है। तो उस तरीके से ये background remove हो जाएगा। चलिए background remove हो गया है, ये किस तरीके से काम करेगा इसको देख लेते हैं एक बार। यहाँ से हम अपनी इमेज को इंसर्ट कर लेते हैं जो भी हमने background remove की है, और यहाँ पे हमारी ये इमेज है, इसको सेलेक्ट करके यहाँ से इंपोर्ट कर लेंगे और यहाँ पे इसको ड्रैग कर देंगे तो ये इमेज हमारी आ गई इस तरीके से। अब इमेज आने के बाद यहाँ पे इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेंगे क्योंकि इसमें वाइट एरिया आ रहा है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे एक बॉक्स ले लेंगे और बॉक्स में यहाँ कलर देंगे। कलर को थोड़ा सा हम लाइट रखेंगे, इसे लाइट कर लेंगे कुछ इस तरीके से और इसको ओके करेंगे। अब हम अपनी नटराज पेंसिल को उसके ऊपर लेके आएंगे और इसको ऊपर करेंगे, कंट्रोल पेज अप, ये ऊपर आ गया। और देखिए इसके चारों तरफ से वाइट background हट चुका है। अब आप इसको कैसे भी सेट कर सकते हैं इसमें।
इसमें इसको क्रॉप भी कर सकते हैं क्योंकि इसके अगल बगल बहुत सारा एरिया आया हुआ है, स्पेसिंग एरिया। इस तरीके से क्रॉप करके डबल क्लिक करेंगे हम, इस तरीके से सेलेक्ट करके डबल क्लिक करेंगे तो ये हो गया। अब यहाँ से आप अपनी नटराज पेंसिल को थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए तो ये देखिए बड़ा बड़ा सा इस कलर के बैकग्राउंड में दिखेगा। तो इस तरीके से आप इसमें अपने बैकग्राउंड को रिमूव कर पाते हैं। तो कोरल में तो ये संभव नहीं है, इसलिए Photoshop का यूज़ किया जाता है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.